दोस्तों, एक ब्लर फ़ोटो और एक शार्प फ़ोटो में वही फ़र्क होता है जो एक बिगनर और एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर में फ़र्क होता है। बहुत सारे हमारे जो सब्सक्राइबर व्यूअर्स हैं वो लिखते हैं कि सर, हम अपनी फ़ोटोज़ जब लेते हैं, स्पेशली जब कमर्शियल असाइनमेंट्स पे होते हैं, कई बार ऐसा होता है कि हमारी जो पिक्चर है जब हम पीछे स्क्रीन पे देखते हैं तो हमें काफ़ी शार्प नज़र आती है, बट जैसे उस पिक्चर को हम अपने लैपटॉप पे ट्रांसफ़र करते हैं, बड़े स्क्रीन पे देखते हैं तो देखते हैं कि पिक्चर जो है वो शार्प नहीं बल्कि उसमें थोड़ा सा ब्लर इफेक्ट है, आइज़ उतनी शार्प नहीं है, ओवरऑल जो एक फीलिंग होनी चाहिए शार्प फ़ोटो की वो नहीं निकल के आ रही है और धोखा खा जाते हो इस वाले स्क्रीन को देखकर। और जब बड़े स्क्रीन पे देखते हैं तो समझ में आता है कि अच्छा लेंस, अच्छा कैमरा यूज़ करने के बावजूद भी जो है पिक्चर्स उनकी शार्प नहीं आ रही है। अब इसके क्या कारण हो सकते हैं उसे समझना बहुत ज़रूरी है। तो आपके संग भी अगर ऐसे ही होता है तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। आज हम मैं आपको पूरा लाइव डेमो करके दिखाऊंगा, पहले गलती करके दिखाऊंगा और उस गलती को ठीक करके दिखाऊंगा ताकि आपको समझने में जो है वो बहुत आसानी होने वाली है। लेकिन उसके पहले आपसे सिर्फ यही कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe my channel, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने की प्रेरणा भी मिलती है। अब देखिए, अक्सर हमारी गलतियों का जो राज है वो बिल्कुल छुपा होता है Photography basics में, लेकिन हम उसकी जगह बेसिक्स को समझने की जगह हम चले जाते हैं महंगे कैमरा खरीदने के लिए और ये सोच के कि भाई महंगा कैमरा खरीदेंगे तो इससे फ़ोटो भी शार्प आएगी, अच्छी आएगी। जबकि भैया ये सारा जो खेल है वो स्किल्स का है, टेक्निक का है, और हमें हमारे बेसिक्स अगर नहीं पता फोटोग्राफी के तो फिर जो है आप कितना भी महंगा कैमरा यूज़ कर लोगे आपकी फ़ोटोज़ में कुछ ना कुछ इश्यूज़ आते रहेंगे। तो अब आज इस वीडियो के अंदर हम एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे जिसे हम कहते हैं Photography basics, यानी कि कैसे आप शार्प फ़ोटोज़ ले सकते हो और किन बातों का आपको ध्यान रखना है। स्पेशली इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे हम आईएसओ को, कैसे हम SHUTTER SPEED को, कैसे हम APERTURE को और कैसे हम अपने फोकस को, उसके अलावा और ऐसी क्या चीज़ें हैं जिससे हमें सही तरीके से एक शार्प फ़ोटोज़ मिलेंगी। तो आज हम कुछ पहले पोर्ट्रेट्स लेंगे और जहाँ पर मैं आपको पहले दिखाऊंगा कि हम गलती क्या करते हैं और फिर हम बेसिक्स में जाएंगे। जिस अगर उस बेसिक्स को आपने समझ लिया तो समझ लीजिए कि आज के बाद कभी भी आपकी पिक्चर्स जो है वो ब्लर नहीं आएंगी, टेक शार्प ही फ़ोटो आपको मिलेंगी। अब देखिए, यहाँ पर मैं एक पिक्चर ले रहा हूँ। जैसा मैंने बताया मैं अपना एक प्रोफेशनल कैमरा यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छा खासा महंगा एक लेंस यूज़ कर रहा हूँ एटी फाइव एम एम का, और यहाँ पर मेरी लगभग सारी settings ठीक है, बट गलती क्या होती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए एक पिक्चर लेते हैं। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमने एक पिक्चर लिया है यहाँ पे और पिक्चर हमें काफ़ी अच्छा मिला है, बैकग्राउंड भी बड़ा अच्छे से हमारा जो है ब्लर हुआ है। बट अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँगा तो आप देख रहे हो कि पिक्चर जो है पीछे की स्क्रीन पे, अगर मैं आपको दिखाऊं, देखिए यहाँ पर, तो पीछे की स्क्रीन के ऊपर आपको पिक्चर जो है काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है और यहीं पे धोखा होता है। हमें लगता है कि पिक्चर हमारी शार्प आई है, लेकिन जब हम अपने लैपटॉप पे ट्रांसफ़र करते हैं तो यही पिक्चर जूम इन करने पे या पिक्चर को बड़े स्क्रीन पे देखने पे समझ में आता है कि पिक्चर जो है एक्चुअल में हमारी ब्लर है, जबकि हमने एक महंगा लेंस यूज़ किया है, एक महंगा कैमरा बॉडी यूज़ की है। तो यहाँ पर हमारा ये आर्ग्यूमेंट डिफीट हो जाता है कि भाई महंगा कैमरा महंगा लेंस लेने से या आपकी जो कैमरा सेटिंग्स लगभग काफ़ी सारी आप ठीक ठाक से कुछ भी अच्छी खासी आप सेटिंग्स लगा लोगे तो भी आपकी पिक्चर्स जो है शार्प नहीं आ रही है। तो समझने की ज़रूरत है कहाँ पर हम गलती कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों आपको इस बात को समझना है, जो मैंने बात की बेसिक्स की, तो जब भी आप शूट स्टार्ट करें तो पहला बेसिक तो ये है कि सबसे पहले जो है कई बार पिक्चर आपकी इसलिए भी शार्प नहीं आती, कई बार आपका सेंसर गंदा होता है, तो पीछे का ऑप्शन आता है सेंसर क्लीनिंग का, उससे भी आप फोटो शूट करने से पहले सेंसर को क्लीन करिए। और रॉकेट ब्लोअर से भी जो है कई बार अपने सेंसर को फोटो फोटो शूट शुरू करने के पहले आप सेंसर को क्लीन कर लीजिए। कई बार छोटी सी मिस्टेक हुई, सब कुछ ठीक होता है बट सेंसर ही क्लीन नहीं है, पिक्चर थोड़ी सी ब्लरी आती है और सारा मज़ा ख़राब हो जाता है। दूसरी चीज़ जो आपका लेंस है आगे का, इसको भी आप हमेशा जो है रेगुलरली क्लीन करिए, जिससे आपकी पिक्चर्स जो है आपको शार्प मिले। तो ये तो हो गए बहुत ही ज़रूरी बेसिक्स जिसको हम कई बार भूल जाते हैं। अब बात करते हैं हम अपने इंपॉर्टेंट चीज़ों की। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों हमारा कि हमारी जो सेटिंग्स हैं वो किस तरह की, यानी कि हमारा जो आईएसओ है वो क्या है, हमारी SHUTTER SPEED कितनी है, हमारा जो APERTURE है वो हमें कैसे कितना सेट करना है, और उसके अलावा जो है बाकी की और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, वो सारी चीज़ें मैं अब आपको डिस्कस करके पॉइंट टू पॉइंट बताता जाऊंगा और मैं शूट करता जाऊंगा और आप सामने रिजल्ट देख देख पाओगे और आप समझ पाओगे कि किस तरह से हमें जो है शार्प इमेजेस एक अच्छी खासी अगर सही टेक्निक इस्तेमाल करें तो आसानी से मिल सकती हैं। अब सबसे पहले जब भी हम कोई भी प्रोफेशनल मॉडलिंग पोर्टफोलियो शूट कर रहे हैं यहाँ पर या हम कोई पोर्ट्रेट ले रहे हैं, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका जो सब्जेक्ट है वहाँ पर आपको इनफ लाइट होनी चाहिए, यानी कि लाइट उतनी हो जिससे हम अच्छे से फोकस को लॉक कर सकें, पिक्चर हमारी टेक शार्प आए। तो यहाँ पर मैंने भी पिक्चर ली है तो ये लोकेशन ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छी है और इस वक्त जो है शाम का समय है तो लाइट ना ज़्यादा है ना ज़्यादा कम है, एकदम आइडियल लाइटिंग कंडीशन है। बट इनफ लाइट से मेरा मतलब है कि मेरा सब्जेक्ट ठीक से लिट हो रहा है या नहीं, वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि कई बार हमारे पास में जो है स्टूडियो स्ट्रोब या आउटडोर फ्लैश नहीं होते और हमें रिलाई करना पड़ता है नेचुरल लाइट के ऊपर। तो पहले हमें एक सही जगह पे अपने सब्जेक्ट को रखना पड़ेगा जहाँ पे लाइट जो है वो हमें इनफ मिले। तो मैं थोड़ा सा अब इनका पोजीशन चेंज करूँगा ताकि आपको मैं अच्छे से समझा सकूँ कि कितना फ़र्क पड़ता है आपकी फोटोग्राफी में। तो अब हमने क्या किया, थोड़ा सा जगह चेंज किया मॉडल का और यहाँ पर लोकेशन सेम ही है बट थोड़ा सा एंगल चेंज किया, थोड़ी सी जगह चेंज की ताकि जो लाइट है वो आप देख रहे हो इनफ लाइट मुझे मिल रही है मॉडल के फेस के ऊपर और उसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वहाँ पर लाइट काफ़ी अच्छे से आ रही है। थोड़ा एक सन वहाँ से आ रहा है तो हल्का सा एक शेडो मिल रहा है, देखेंगे अगर उसको हम अच्छे से कैप्चर कर पाए तो थोड़ा लाइटिंग भी खूबसूरत और भी दिखाई देगा, अदरवाइज लाइट जो है वो काफ़ी इवन है, काफ़ी अच्छी लाइट दिखाई दे रही है। तो अब सबसे पहले हमने क्या चीज़ करेक्ट की कि हमने अपने सब्जेक्ट को एक ऐसी जगह पर बैठाया जहाँ पे इनफ लाइट है। नंबर टू, अब आपको ये देखना है कि आप जो आईएसओ रखते हो भाई उसको अननेसेसरी, क्योंकि अभी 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 भी लो लाइट है बट अननेसेसरी आपको आईएसओ को ऊपर लेके नहीं जाना है। कई लोग क्या करते हैं, लो लाइट है तो कोई बात नहीं भाई, मेरे पास बड़ा एडवांस कैमरा है, चलो मैं 800 पे 1000 आईएसओ पे शूट कर दूंगा, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन जब आप जूम इन करते हो पिक्चर, तो पिक्चर थोड़ी सी वहाँ पर आपको देखते हो नॉइज़ या ग्रेन से आपको दिखाई देने लगते हैं, तो वो चीज़ नहीं आनी चाहिए। तो आईएसओ को जितना हो सके आप कम से कम रखिए। तो यहाँ पर मैं जो आप मेरे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मैंने आईएसओ रखा है फ़िलहाल हंड्रेड, ठीक है। अब हंड्रेड मैंने रखा है तो इसलिए रखा है ताकि नॉइज़ नहीं आए, पिक्चर मुझे टेक शार्प मिले। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है दोस्तों मेरा APERTURE. तो अब APERTURE जो है वो बहुत ही एक क्रूशल रोल प्ले। अब APERTURE क्या, APERTURE क्या करता है, जब APERTURE मतलब एक लेंस के अंदर होल, यानी कि आप जितना बड़ा होल करोगे उतनी लाइट जो है इसमें एंटर होगी। तो यहाँ पर मैं 1.4 का APERTURE वाला लेंस यूज़ कर रहा हूँ, तो अगर मैं 1.4 पे रखूँगा तो बहुत लाइट जो है इसके अंदर एंटर करेगी, क्योंकि मैंने APERTURE अपना पूरा खोल लिया है। तो लो लाइट के अंदर मुझे एक बेनिफिट क्या मिला कि लाइट कम होने के बाद, इवन होने के बाद, लाइट इनफ होने के बावजूद भी मैं APERTURE पूरा खोल सकता हूँ। बट यहाँ पर भी थोड़ी सी ट्रिक्स है जो आपको समझना ज़रूरी है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक पिक्चर आपको लेके दिखाता हूँ, कैमरा सेटिंग आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैं शूट कर रहा हूँ 1.4 पे, यानी कि पूरा APERTURE मैंने अभी खोल लिया है। तो मैं अभी यहाँ पर एक पिक्चर लेता हूँ, देखिए अब लगभग मेरी काफ़ी सारी सेटिंग्स करेक्ट हो चुकी हैं, आईएसओ मेरा करेक्ट है, APERTURE मैंने अच्छा खोला हुआ है। अब मैं लेता हूँ पिक्चर, देखिए अब जैसे ही मैंने पीछे देखा वापस मुझे पिक्चर जो अच्छी दिखाई दे रही है, लेकिन जैसे ही मैं जूम इन कर रहा हूँ तो आप देख रहे हो हल्का सा ब्लरी इफेक्ट अभी भी आ रहा है। तो अब आप कहेंगे बिकॉज 1.4 पे लिया है aperture, depth of field create हो रही है, पीछे बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो इस साइड में भी जो है थोड़ा थोड़ा ब्लरी जो है फेस आया है इनका, आप स्क्रीन पे पिक्चर देख पा रहे हो। तो ये एक मिस्टेक है और स्क्रीन पे हमें दिखाई दे रहा है कि भाई पिक्चर तो बहुत अच्छी है, लेकिन अगेन पिक्चर हमारी ब्लरी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ये समझना है कि 1.4 की जगह आप थोड़े से APERTURE को और ऊपर लेके जाओ, यानी कि होल को थोड़ा सा छोटा करो, काफ़ी खोलो बट थोड़ा सा छोटा। तो यहाँ 1.4 की जगह मैं क्या करने वाला हूँ भैया, अब मैं APERTURE अपना लेने वाला हूँ इधर F2 के ऊपर। तो F2 पे क्या होगा, बैकग्राउंड मुझे अच्छे से ब्लर मिलेगा, बट मेरा जो सब्जेक्ट थोड़ा बहुत ब्लर हो रहा था फेस की साइड में, वो अब कम ब्लर होगा, पिक्चर मुझे ज़्यादा टेक शार्प मिलेगी। अब तीसरी चीज़ जो मैं गलती कर रहा था इसके पहले, वो थी मेरी SHUTTER SPEED. अब SHUTTER SPEED कितनी रखनी है, अब देखिए SHUTTER SPEED के एक, एक मतलब हम क्या बोल सकते हैं कि जो रूल है वो है भैया कि जितना एम mm का आप लेंस, जितनी फोकल लेंथ का आप लेंस यूज़ कर रहे हो उसके कम से कम डबल या उससे कहीं ज़्यादा होनी चाहिए। तो 85 mm का मैं लेंस यूज़ कर रहा हूँ तो डबल इसका हो गया ऑलमोस्ट 170 के आसपास या उससे ज़्यादा, तो उससे ज़्यादा रखनी है। बट चूँकि लाइट अभी थोड़ी सी लो लाइट है, APERTURE मेरा पूरा खुला हुआ है, यानी कि F2 पे मैं ले रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं जो है अभी अपनी SHUTTER SPEED जो है वो थोड़ी सी बढ़ाऊँगा ताकि शार्पनेस जो है मुझे अच्छी मिले और APERTURE खुलते ही जो है शटर खट से बंद हो जाए। SHUTTER SPEED को थोड़ा सा हम तेज कर देंगे, तो अगर हल्का सा भी मूवमेंट हुआ उसकी गर्दन में या हाथ में तो वो भी अच्छे से फ्रीज होगा, टेक शार्प इमेज मिलेगी। तो यहाँ पर मैं भी अपनी SHUTTER SPEED जो है उसे कर देता हूँ यहाँ पर 800। तो मैंने रखा है 800 की SHUTTER SPEED, एफ टू पे शूट कर रहा हूँ। आईएसओ मैंने रखा हुआ है भैया अभी एफ टू। अब उसके बाद एक और चीज़ है जिसका हमें ध्यान रखना है, वो है दोस्तों हमारा फोकस पॉइंट। तो यहाँ पर हमें जो है देखिए आपको ऑटो फोकस पे शूट कर रहा हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पर रखा है ए एफ एस, यानी कि सिंगल शॉट के ऊपर। अब कई लोग क्या कंटिन्यूस रख लेते हैं पोर्ट्रेट में, तो वो फोकस हंट करता है, जहाँ भी लाइट मिली फोकस वहाँ हंट करने लगेगा और तो चेहरा फोकस में आने की बजाय जो है चेहरा ब्लर आने लगता है। तो ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है। तो अब मैंने यहाँ पे ए एफ एस रखा है। Last but not the least, अब हमको देख हमारा जो Metering मोड है वो क्या रखना है, तो यहाँ पर रखनी है स्पॉट Metering. तो आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर कर दिया अभी स्पॉट Metering, यानी कि अब जो स्पॉट Metering से मतलब है कि जब मैं फोकस लॉक करूँगा तो मैं बिल्कुल इनकी आई के ऊपर फोकस लॉक करूँगा। देखिए यहाँ पर आपको फोकस लॉक करना है, या तो राइट आई पे या फिर लेफ्ट आई पे, दोनों में से किसी भी आई पे आप फोकस लॉक करिए, जिससे आपका पूरा जो सब्जेक्ट है वो अच्छे से फोकस में आएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये photoshoot करते वक्त आपको ध्यान रखनी है। यानी कि सबसे पहली चीज़ मैं रिपीट करता हूँ, इनफ लाइट, ऐसी जगह पे रखिए सब्जेक्ट को जहाँ पे लाइट काफ़ी इनफ हो। दूसरी चीज़ आपको अपना देखना है आईएसओ कितना रखना है, फिर आपको देखना है कि आपकी SHUTTER SPEED कितनी है, APERTURE आप कितना यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद आपको Metering मोड देखना है, और उसके बाद आपको देखना है आपका auto focus mode single shot पे लेना है आपको, ना कि ऑटो फोकस कंटिन्यूस पे, ताकि फोकस जो है वो आपका इंटैक्ट रहे। अब इन पांचों चार चारों चीज़ों का आप ध्यान रखोगे तो आप देखिए आपकी पिक्चर क्या बेहतरीन निकल के आती है। चलिए अब मैं लेता हूँ शॉट और देखते हैं हमारी पिक्चर्स हमें कैसी मिलती है। Are you ready? Yes. तो अब देखिए मैंने बिल्कुल आईज़ के ऊपर फोकस लॉक किया है। अब पहले जब मैं ले रहा था पिक्चर तो आईज़ पे ना हो कि वो नोज़ पे फोकस जा रहा था, बिकॉज मेरा फोकस पॉइंट ही था वो कंटिन्यूस मोड पे था। तो अब यहाँ देखिए मैंने आईज़ पे फोकस लॉक किया है। लेते हैं पिक्चर, होल्ड इट, एक पिक्चर और लेते हैं, ब्यूटीफुल, वन मोर, एक पिक्चर और लेते हैं। तो दोस्तों अब आप देख पा रहे हो कि पिक्चर जो है हमें तीनों की तीनों पिक्चर्स जो है वो कितनी टेक शार्प मिली है, और यहाँ पर हमने अपनी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया। तो जब आप इस तरह से photoshoot करने जाएं तो बस इन चार पांच चीज़ों का ध्यान रखें। अब मैं कुछ पिक्चर लेता हूँ अच्छी settings के साथ में, एंड हम देखेंगे कि हमारा जो मॉडल पोर्टफोलियो है वो कितना खूबसूरत निकल के आता है। Beautiful, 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 beautiful.
One more. तो दोस्तों यहाँ देखा आपने कितने अच्छे हमें पिक्चर्स टेक शार्प मिले हैं। कुछ पिक्चर्स हमने इनके हेडशॉट्स लिए, कुछ पोर्ट्रेट्स लिए, कुछ इनको लिटा के लिए, कुछ बिठा के लिए, और सारी पिक्चर्स जो है वो हमें शार्प निकल के आई हैं। तो ये अगर आप एक सही टेक्निक अपनाओगे, अब यहाँ पर हमने कुछ ज़्यादा कुछ नहीं किया, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हमने सिर्फ किस बातों का ध्यान रखा, बहुत ही बेसिक्स यानी कि Photography basics का ध्यान रखा, एक्सपोजर ट्रायंगल का ध्यान रखा, हमने ध्यान रखा हमें कौन सा Metering मोड यूज़ करना है, कौन सा फोकस मोड हमें यूज़ करना है, और हमें जो लाइट है मॉडल को कहाँ प्लेस करना है जहाँ पे लाइट हो इनफ, और आईएसओ हमको मिनिमम रखना है, और जो SHUTTER SPEED है उसको बहुत ध्यान से यूज़ करना है। अगर सब्जेक्ट स्टैटिक है तो SHUTTER SPEED आप थोड़ी सी जो है आप ऊपर भी लेके जाओगे, हल्की भी मूवमेंट हुई तो भी फ्रीज़ होगा। और अगर आपका सब्जेक्ट स्टैटिक नहीं है और सब्जेक्ट आपका मूव कर रहा है तो वहाँ पे SHUTTER SPEED और भी हाई लेके जाओगे तो आपका जो सब्जेक्ट है वो आसानी से ना केवल फ्रीज़ होगा बल्कि आपकी फ़ोटोज़ भी जो है वो टेक शार्प निकल के आएंगी। ज़रूरत है आपको एक्सपोजर ट्रायंगल पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने की, जिससे आपको समझ में आएगा इसका कोरिलेशन यानी कि आईएसओ, SHUTTER SPEED और APERTURE का क्या आपस में रिलेशन है। जितना आप इस पर प्रैक्टिस करोगे उतनी आप फोटोग्राफी में जो है वो पारंगत होते जाओगे। उम्मीद है आज की इस वीडियो से आपको थोड़ा सा एक, एक इंसाइट मिला होगा कि भाई अगर हमको टेक शार्प पिक्चर्स चाहिए तो ये कम से कम चीज़ें हमको अपनाने की ज़रूरत है। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.